mcq questions solve करने के लिए आपको एक चीज का धान रखना है आपको question दो बार पढ़ना है तीन बार पढ़ना है and then फिर आपका option का choice रहना चाहिए यहाँ पर आप elimination method से जा सकते हो if you are not sure with the option confusion हो रहा है but make sure you use whole of the time allocated for the exams outcomes कई बार मैंने देखा है कि economics and maths का जो पेपर है आपका cf foundation का वो आपका एक गंटे में हो जाता है बट यहर आपको दो गंटे जब दिये हैं तो उस गंटे को पूरा यूज करिए पूरा पूरा यूज करिए कई लोग बुलते सर हमने अटेम्ट तो पूरा कर लिया है लेकिन मार्क्स उतने नहीं आ रहे जितने आने चाहिए the thing is आप घाई में या गडवड में कोई option ऐसा टिक करके आ रहे हो जो उसका answer ही नहीं दो बार पढ़िए question को दो बार पढ़ने के बाद सही answer पर टिक करिए क्योंकि आपको दो गंटे दिये पूरे use करिए यह mistake कहीं पर भी मत करिए अगर आपको score बढ़ाना है तो यह strategy आप